दोस्तो इस वीडियो में करेंगे Mitsubishi Heavy Industries 2.2 Ton Split AC की Unboxing बताएंगे आपको इसके Features साथ ही साथ बताएंगे आपको इसका छोटा सा Review लेकिन उसके पहले नीचे दियो अलाल सब्सक्राइब का विटन दबा दीजिए और अपने बंदू के साथ जुड़ जाए और रेगिलर वीड दोस्तो अन बॉकसिंग हो गई है और ऐसी लगए चुका है यहां आप देखेंगे तो इंडो यूनिट लगा हुआ है और इस दिवार के पीछे आउट-डोर यूनिट भी लगा दिया है इंडोर यूनिट करीबन 19 किलो का है और outdoor unit करीबन 65 kg का है तो नाम भी Mitsubishi Heavy Industries और दोनों units भी बहुत ही heavy है indoor unit और outdoor unit दोनों के sizes बहुत ही बड़े हैं और especially अगर हम outdoor unit के बारे में बात करें तो बहुत ही बड़ा condenser दिया गया है और उस वज़े से आपको unit का size भी बहुत ही बड़ा देखने को मिलता है जल्दी से जल्दी heat decimate हो जाए ज्यादा से ज्यादा heat decimate हो जाए और आपको ज्यादा से ज्यादा cooling मिल सके उस वज़े से Mitsubishi Heavy Industries के जो outdoor units होते हैं उनके sizes बड़े होते हैं Mitsubishi और O General जैसे brands especially Middle East के climate को ध्यान में रखकर बनाए गए हैं यह temperatures 50 degrees से भी ज्यादा देखने को मिलता है मैंने dedicated वीडियो बनाया था अलग-अलग brands अलग-अलग AC brands के बार में आपको यहाँ पर link आजाएगा क्लिक करके देख सकते हैं वहाँ पर मैंने काफी detail में explain किया है बात कर लें इस unit के बार में तो यह है 2.2 ton का unit 3 star non inverter non inverter units ऐसे कमरों में लगाने चाहिए जिनके sizes बहुत बड़े होते और specially जहाँ पे ज्यादा openings होती है और अगर आपका टेरिस पे यहाँ आपका टेरिस फ्लाट है तो वहाँ पे non inverter AC बहुत important है अगर हम यह रूम के बार में बात करें तो यह करीमन 240 square feet का room है यहाँ पे काफी openings है सामने एक opening है right hand side में यहाँ पे opening है और यह टेरिस फ्लाट है तो यहाँ पे inverter AC लगाना समझदारी नहीं होती इसलिए यहाँ पे हमने non inverter AC लगाया है साथी साथ अगर हम warranty के बार में बात करें तो यहाँ पे आपको body पे एक साल की comprehensive warranty मिल जाती है compressor पर आपको चार साल की warranty देखने को मिलती है यह piece completely imported है made in Thailand लेकिन service बहुत बढ़िया है Mitsubishi Heavy Industries की और साथी साथ अगर आपका कोई part खराब हो जाते है तो वह parts भी आपको easily मिल जाते है इस AC के साथ आपको user manual आ जाता है और एक बहुत ही बढ़िया multi functional remote आ जाता है शुरू कर ल लेते हैं इसके कुछ बढ़िया features के बारे में on and off button से आप AC को switch on or off कर सकते है fan speed button में आपको चार options देखने को मिल जाते हैं high low auto low और medium साथ ही साथ यह वाला button जो आपको high power और economy mode के options देता है high power से आप fan speed को बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ा सकते हैं और economy mode से आप fan speed को कम कर सकते हैं और साथ ही साथ आप अपना electricity का bill भी बचा सकते हैं यहां पर आपको timer option भी देखने को मिल जाता है on off और साथ ही साथ sleep option भी देखने को मिल जाता है sleep options आप एक एक घंटे से बढ़ा सकते हैं तो यहां पर मैंने दो घंटे सेट किया है दो घंटे बाद AC बं सकते हैं इस बटन से आप घटा सकते हैं यह दो बटन से एरफ्लो के बटन से हैं अप एंड डाउन के लिए और लेफ्ट एंड राइट के लिए साथ ही साथ यह बटन आपको 3D auto का option देता है जो automatically room के dimensions को detect करता है और उस हिसाब से cooling करता है mode options में आपको 3 options देखने को मिल जाते हैं cooling, fan और dry mode dry climate के लिए dry mode दिया हुआ है जो moisture को रखता है climate में तो जो बहुत ही बढ़िया है अगर आप dry climate में रहते हैं इस AC को मैं करीवन 10 दिन से use कर रहा हूँ और मेरा experience बहुत ही बढ़िया रहा है इस AC में काफी बढ़िया features है और दो important चीज़ जो हर AC में होने चाहिए cooling temperature कितना ज़्यादा cool हो सकता है और कितना जल्दी cool हो सकता है आपका room यह दोनों इस AC में आपको देखने को मिल जाएगा बहुत ही बढ़िया cooling है और बहुत ही जल्दी cooling देखने को मिल जाती है इस room में कुछ दिन पहले यहाँ पर एक voltas का AC लगा हुआ था और मुझे अच्छी तरश से याद है यह 18-19 degree Celsius मुझे करना पड़ता था उस AC में और उसके बाद 8-10 मिनिट बाद room में cooling effect देखने को मिलता था इस AC में मैंने 25 degree, 24-25 degree के नीचे में कभी गया नहीं हो और 2-3 मिनिट में 230 square feet का area वाला room बहुत chill हो जाता है तो यहाँ पर बहुत powerful cooling देखने को मिल रही है इस AC में दोस्तों इसके AC की 2-3 खामिया भी लगी है मुझे पहली बाद इसका जो indoor unit है बहुत ही बड़ा है मैंने दूसरे 2.22 turn के AC देखे हैं जहाँ पर indoor units छोटे होते तो यह मुझे एक बाद इसकी अच्छी नहीं लगी यह दिवार इतनी बड़ी नहीं है तो यह थोड़ा सा भा बार आ रहा है तो काफी बार ऐसा होता है कि यार looks में इतना अच्छा नहीं लगता है इसका placement तो यह मुझे एक बात इसकी खटकरी है और दूसरी बात इसका remote काफी brands आपको AC के remote देते जहां पर backlight नहीं होता है तो अंधेरे में आप यहां पर देखेंगे कैसे तो आपको mobile light on करनी पड़ती तो यह दो बाते मुझे इस AC की अच्छी नहीं लगी है इन दोनों चीजों के अलावा इस AC में सब कुछ है जो आपको एक AC से चाहिए साथी साथ इस AC का installation भी बहुत बढ़िया था engineers बहुत ही learned थे मेरे साब से और काफी professional थे बहुत ही जल्दी installation हो गया इस दिवार में ड्रिल करना एक मामूली बात नहीं है क्योंकि यहां पर टाइल लगे हो है बिना टाइल को तोड़ के double brick wall में ड्रिल करना तो मेरे साब से installation काफी professionally किया गया साथ ही साथ अगर मैं इस AC के special features के बात करो तो सबसे पहली बात में हुझे है इसकी build quality बहुत बढ़िय cool करता है वो आपको यह AC देता है तो मेरे इसाब से यह एकदम best AC है अगर आप एक ऐसे room में हैं जहां पर काफी openings है और terrace flat है और आपका area ज़्यादा है तो definitely आप आग बंग करके trust कर सकते हैं इस AC पर आपको यह निराज बिलकुल नहीं करेगा दोस्तों तो बस इतना ही था इस वीडियो में उमीद आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए आपने दोस्का शेर कीजिए जो लोग नए है सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो में जैसिक मैं हमिशा कहता हूँ stay healthy stay motivated जैहन